नमस्कार, स्वागत है आप सभी का GYAN GANGA चैनल पर। हिंदू पंचांग के अनुसार सूर्य की एक राशि से दूसरी राशि में जाने की घटना को संक्रांति कहा जाता है। मेष राशि में सूर्य के गोचर करने के कारण इसे मेष संक्रांति के नाम से जाना जाता है। इस दिन से खरमास का समापन माना जाता है और शुभ कार्यों जैसे शादी, विवाह, गृह प्रवेश और घर खरीदने के लिए शुभ मुहूर्त की शुरुआत मानी जाती है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे कि साल 2023 में Mesh sankranti kab hai, 14 या 15 अप्रैल को पुण्यकाल का समय क्या रहेगा, महापुण्यकाल का समय क्या रहेगा, पूजा की विधि क्या है और स्नान दान का महत्व क्या है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के वीडियो को। लेकिन वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने इसे सब्सक्राइब नहीं किया है तो आगामी संक्रांति तिथियों की जानकारी प्राप्त करने के लिए आज ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस की नोटिफिकेशन मिलती रहे। वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिए। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। Mesh sankranti के दिन पवित्र नदी में स्नान करने और दान पुण्य करने का विशेष महत्व माना जाता है। इस दिन दान पुण्य करने से सूर्य भगवान प्रसन्न होते हैं। अगर आप किसी पवित्र नदी में स्नान नहीं कर सकते तो आप घर पर ही नहाने के पानी में गंगा जल मिलाकर स्नान कर सकते हैं। इस दिन सत्तू खाने से विशेष फल की प्राप्ति होती है। Mesh sankranti के दिन भगवान सत्यनारायण की पूजा अर्चना करने का भी विधान है। साथ ही उन्हें सत्तू का भोग लगाया जाता है। साल 2023 में Mesh sankranti 14 अप्रैल 2023 दिन शुक्रवार को है। पुण्यकाल का समय रहेगा सुबह दस बजकर पचपन मिनट से शाम के छह बजकर छियालीस मिनट तक। कुल अवधि रहेगी सात घंटे इक्यावन मिनट की। महापुण्यकाल का समय रहेगा दोपहर एक बजकर चार मिनट से शाम के पाँच बजकर बीस मिनट तक। कुल अवधि रहेगी चार घंटे सोलह मिनट की। मेरे वीडियो में अंत तक बने रहने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलेंगे किसी नए वीडियो के साथ।